बालों की समस्या और पित्त। जी हाँ, बालों की इस लेक्चर सीरीज़ में आज हम बात कर रहे हैं पित्त के कारण कौन-कौन से बालों के रोग होते हैं और उन बालों की समस्या में क्या-क्या इलाज करना चाहिए। हम सभी जानते हैं कि आयुर्वेद में सारी बीमारियों का कारण और उसका इलाज बोला गया है कि वात, पित्त, कफ, ये जो तीन दोष होते हैं उनके डिस्टर्ब होने पर बीमारियां होगी और ये बैलेंस रहेंगे तो आप स्वस्थ रहोगे। इसलिए जो भी आयुर्वेद में इलाज किया जाता है, औषधि दी जाती है, पंचकर्म किए जाते हैं, डाइट, लाइफस्टाइल जो भी चेंज किए जाते हैं वो इन दोषों को बैलेंस करने के लिए करते हैं। आज हम बात करें पित्त के बारे में। ये जो पित्त जो होता है, जिसे कई बार लोग फायर एलिमेंट समझते हैं, वो पित्त होता क्या है, उससे कौन-कौन से बालों के रोग होते हैं और उसके लिए क्या-क्या सोल्यूशन आयुर्वेद में बताए गए हैं, पूरी जानकारी आज इस वीडियो में। स्वागत है आप सभी का mishraveda में। आज का टॉपिक है बालों की समस्या और पित्त की प्रॉब्लम। देखिए, सबसे पहले पित्त जो प्रकृति है, पित्त की प्रॉब्लम दो टाइप से हो सकती है। एक तो जो बाय जन्म, बाय नेचर जो आपकी प्रकृति है, मतलब आपका जन्म हुआ, आप पैदा हुए और बाय नेचर आप थोड़े से गर्म नेचर के हैं, हीट डोमिनेंट है, गर्मी बर्दाश्त नहीं होती है, या बहुत ज़्यादा एग्रेसिव है, जो भी है मन में सीधा सामने बोल देना, ठंडी चीज़ें ज़्यादा अच्छी लगती है, बहुत सारे तिल है, कलर फेयर है, इस तरह की चीज़ें पित्त प्रकृति की बोली हैं। तो जो पित्त प्रकृति के लक्षण बताते हुए चरक विमान स्थान नाम का एक जो चैप्टर है चरक संहिता में, उसमें चरक ऋषि ने बोला है क्षिप्र वलित पलित खालित्य दोषा, मतलब पित्त प्रकृति के क्या-क्या लक्षण होंगे। तो वो बताते हुए बोलते हैं कि उनके बाल बहुत जल्दी सफ़ेद हो जाएंगे, बहुत जल्दी झड़ने लगेंगे, खालित्य दोषा, क्षिप्र वलित पलित खालित्य दोषा, ऐसे करके शब्द है। आप में से जो पित्त प्रकृति वाले होंगे या पित्त डोमिनेंट बाय नेचर, थोड़े से गुस्सैल, एग्रेसिव, हीट डोमिनेंट जिसकी बॉडी है, भूख भूख अच्छी है, वो आप देखोगे कि जैसे ही 16 साल की उम्र, 16 से 18 साल की आपकी एज चालू हुई होगी, आपके एक दो बाल सफ़ेद होने आपको चालू हो गए होंगे, या 16 से 18 साल की एज से ही थोड़े से बाल गिरने चालू हो गए होंगे। मेल है तो यहाँ से या यहाँ से बाल गिरना चालू हो गया होगा, फीमेल है तो बाल पतले होने थोड़े से चालू होने लग गए होंगे, बाल भूरे कलर के होने चालू हो गए होंगे। तो ऐसा क्यों हो रहा है कि यंग हुए लोगों के बाल अच्छे होते हैं, आपके झड़ने चालू हो गए? तो उसका एक कारण है क्योंकि पित्त प्रकृति के लिए बाय नेचर ही जो कैरेक्टरिस्टिक्स बताए हैं, जो उनके गुण बताए हैं, उसमें वो क्षिप्र वलित पलित खालित्य दोषा ये बोला है कि बाल जल्दी सफ़ेद होना, बाल बहुत जल्दी झड़ जाना, ये बीमारियां पित्त वालों को होगी। और एक बात चरक जी ने बोला है अल्प श्मश्रु लोम केशश्च, कि उनके जो मतलब आईब्रो के जो बाल हैं, वो दाढ़ी मूछ है वो, और जो केश है वो अल्प मात्रा में होंगे, मतलब कम मात्रा में होंगे। अब हम सभी जानते हैं कि जिस प्रकृति में हम पैदा हुए, प्रकृति बनती कैसे है, तो जब हम पेट में माँ के गर्भ में जब होते हैं उस टाइम पे ही हमारी जो बाय नेचर प्रकृति है वो बन जाती है। माँ और बाप का जो नेचर है उनसे, और माँ बाप ने क्या खान पान किया है, किस मौसम में गर्भ धारण हुआ है, वो सारे फैक्टर मिला के आपकी प्रकृति बन जाती है।
ये प्रकृति जब एक बार बन गई, ये कभी चेंज नहीं होती। लाइफ टाइम आप उसी प्रकृति के अंदर आपकी बॉडी और ब्रेन रहेंगे। तो जो पित्त प्रकृति के लोग हैं उनके बाल आप देखोगे कि जन्म से ही थोड़े से कम मात्रा में रहेंगे और जैसे जैसे यंग होंगे बाल झड़ना चालू होंगे, सफ़ेद होना चालू होंगे और 25, 30 या 35 आने तक ही देखेंगे कि आधे से ज़्यादा बाल चले गए होते हैं। तो ये होता है पित्त प्रकृति का। और एक पित्त के कारण बाल झड़ने की समस्या देखी जाती है कि ऐसे लोग जो पित्त प्रकृति के नहीं हैं, कोई और प्रकृति के या नॉर्मल प्रकृति, नॉर्मल नेचर के हैं, बट उन्होंने पित्त बढ़ाने वाले खान पान कर लिए जिससे कि शरीर में पित्त बढ़ गया और उससे बाल झड़ रहे हैं। जैसे कि समझो आप में से जिनको फीवर बार बार आता है, टाइफाइड, मलेरिया, डेंगू, चिकनगुनिया, आपने देखा होगा बुखार होने के तुरंत बाद बाल झड़ने की समस्या ज़्यादा बढ़ जाती। क्यों? क्योंकि सारे के सारे जो बुखार हैं वो पित्त के डोमिनेंसी के कारण होते हैं। फिर आप में से ऐसे लोग जिनको जॉन्डिस, पीलिया, अल्सर्स, एसिडिटी बार बार होने की तकलीफ होती है, लैट्रिन वैट्रिन के यहाँ पे जलन जैसी बार बार होती है, उनके भी बाल जल्दी झड़ते हैं। क्यों? पित्त की बीमारी है। ऐसे लोग जो नमक खाना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, खाने के ऊपर से नमक डालकर खाना, ककड़ी काटी है, गाजर काटा है उसमें नमक, दाल के ऊपर एक्स्ट्रा नमक, चटनी के ऊपर एक्स्ट्रा नमक, जिनको नमक खाना बहुत ज़्यादा पसंद है या खट्टा नमक और तीखा, ये तीन टेस्ट बहुत पसंद है कि खाने के साथ उनको नमकीन चाहिए, खाने के साथ इमली की चटनी या नींबू तो चाहिए, या टमाटर का सूप, टमाटर का कुछ ना कुछ चाहिए, बिना उसके खाने में मज़ा नहीं आता, या कुछ तड़कता भड़कता होना चाहिए, कुछ मिर्च वाला होना चाहिए। जैसे हमारे पास अहमदाबाद से एक पेशेंट आए थे तो उन्होंने बोला था उनकी जो फ्रेंड है वो उनको एक तीखी मिर्ची होती है, ठीक, वो तीखी मिर्ची उनको एक साल के लिए दे के गए थे, वो एक महीने में ही वो सारी मिर्ची खा गए थे। तो एक तो उनकी प्रकृति बाय नेचर पित्त की थी और इतना ज़्यादा उनका तीखा खाने का आदत था जिसके कारण कि उनके बाल झड़ने चालू हो गए थे या बाल बहुत कम बचे थे और बाल सफ़ेद हो गए थे चालीस बयालीस साल की उम्र में ही। तो इस कारण से, दो कारण से आपके बाल पित्त के कारण खराब होंगे, एक या तो आपकी प्रकृति वैसी है और दूसरा पित्त वाले खान पान, बहुत ज़्यादा क्रोध, बहुत ज़्यादा गुस्सा करना, बहुत ज़्यादा चटपटा खाना, खट्टा और नमक, स्पेशली जितना आप नमक खाएंगे उतना ज़्यादा आपके बाल झड़ेंगे। तो पित्त प्रकृति में होता क्या है, पित्त का सबसे मेन गुण क्या है, उष्ण गुण। जैसे वात का सबसे मेन गुण क्या था, तो वात का सबसे मेन गुण रुक्ष, ड्राइनेस था। वैसे ही पित्त का जो मेन गुण है वो उष्णता है, हीट है। और जितनी ज़्यादा आपके शरीर में हीट बढ़ेगी उतना ज़्यादा आप देखिएगा कि आपकी जो बाल है या आपकी जो बोन्स है वो कम होगी। एक एग्जाम्पल से समझे, जितने भी आप गर्म एरिया देख लीजिए, जैसे कि रेगिस्तान वाले जो एरियाज़ हैं जहाँ पे रेत होती, जो बहुत ही गर्म एरिया है, आप देखोगे वहाँ पे पेड़ पौधे पानी ये सारी चीज़ें कम होगी। सेम वही जो नेचर में है वही हमारे शरीर में है, ऐसा आयुर्वेद बोलता है। नेचर में जहाँ पे हीट ज़्यादा होती है वहाँ पे पेड़ पौधे कम होते हैं। सेम जिस बॉडी में हीट की मात्रा ज़्यादा रहेगी उतना ज़्यादा आपके शरीर में या तो बाल सफ़ेद होंगे या बाल झड़ेंगे। अगर हीट मीडियम लेवल की बड़ी रहेगी तो बाल सफ़ेद होने लग जाएंगे, हीट बहुत ज़्यादा बढ़ी रहेगी तो बाल आपके झड़ने लगेंगे। जिसको कि आयुर्वेद में बोला गया है कि जो केश, मतलब जो आपके बाल के हेयर रूट्स होते हैं, वो पित्त के कारण बर्न हो जाते हैं, जल जाते हैं। जैसे कोई पेड़ में आप गर्म पानी उसकी जड़ में डालें तो कैसे वो पेड़ ख़त्म हो जाएगा, सेम चीज़ पित्त के उष्ण तीक्ष्ण द्रव्य, ये जो उनकी क्वालिटीज़ है, गर्म है, लिक्विड है, उसके कारण ये होता है। ठीक, तो पित्त के कारण या तो आपकी प्रकृति ऐसी होगी तो आपके बाल अल्प होंगे, कम होंगे, जल्दी सफ़ेद होंगे, झड़ेंगे, या पित्त का खान पान करने से वो बीमारियां होने से आपके बाल झड़ेंगे। अब करें क्या? अगर आप पित्त वाले हैं और आपके बालों की ये समस्या चालू हो गई कि बाल बहुत जल्दी सफ़ेद हो रहे हैं, बहुत जल्दी पतले हो रहे हैं और झड़ रहे हैं, तो सबसे पहला जो लाइन ऑफ ट्रीटमेंट आयुर्वेद में बोला गया वो है विरेचन। पंचकर्म आपके नज़दीक में जो भी आयुर्वेदिक पंचकर्म सेंटर होगा वहाँ पे जाइए। विरेचन नाम का एक ट्रीटमेंट होता है जिसमें आपको पाँच दिन घी पिलाते हैं, दो दिन रेस्ट देंगे और एक दिन औषधि पिला के आपको लूज मोशंस कराएंगे, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस, वो आपकी कंडीशन के हिसाब से। तो जितना भी आपके लीवर, स्प्लीन के अंदर जो भी पित्त इकट्ठा है उस पित्त को खींच के बाहर निकाल देंगे। ये एक चीज़ करनी चाहिए। सेकंड, पित्त प्रकृति वाले हैं या पित्त वाले खान पान किए हैं तो हीट कम करने वाली चीज़ें आपकी डाइट में ज़रूर होना चाहिए। नमक जितना कम करेंगे उतना फास्ट आपका पित्त कंट्रोल होगा। खट्टी चीज़ें जितनी फास्ट कंट्रोल करेंगे उतना फास्ट आपका पित्त कंट्रोल होगा। खट्टा नमक तीखा, ये तीन चीज़ें जितना कम कर सके उतना बेस्ट। खाने में सेंधा नमक यूज़ कीजिए और एकदम ना के बराबर यूज़ करेंगे तो ज़्यादा अच्छा। चाय है, कॉफ़ी है, दारू है, इस टाइप के जो गर्म आइटम है उसकी मात्रा कम करना चाहिए या टोटल बंद किया तो ज़्यादा अच्छा। और औषधियों में या खान पान में जितनी भी चीज़ें जो बाय नेचर थोड़ी सी कड़वी हैं और ठंडी है वो पित्त को कम करती हैं, जैसे कि करेला, परवल या फिर घिया, लौकी, तर्रोई, इस तरह की जो भाजियाँ मिलती हैं या हरे पत्ते की जो सब्जियाँ हैं वो आप अपने डाइट में इंट्रोड्यूस कीजिए। ठीक, खाने में घी को आप ज़रूर रखिए, अब अच्छा खासा पित्त कम करता है। आंवला एक कमाल का टॉनिक हो सकता है आपके लिए, क्योंकि अति शीत बोला है, ठंडा ही नहीं बहुत ठंडा है और पित्त को अच्छा खासा कम करता है। तो एज अ टॉनिक के तौर पे रोज़ सुबह नाश्ते के पहले आधा चम्मच आंवले का पाउडर, अगर आपको वो डायरेक्ट खाना नहीं जम रहा तो उसमें थोड़ा मिश्री मिला सकते हो, या बहुत ही ज़्यादा पित्त है तो उसके अंदर आप घी भी मिलाकर खा सकते हो, या इसी आंवले से मिलता जुलता एक कॉम्बिनेशन जो मिलता है जिसको रसायन चूर्ण बोलते हैं, उसके अंदर आंवला गोखरू गिलोय ये कॉम्बिनेशन है, वो शहद और घी के साथ, तो एक चम्मच रसायन चूर्ण, एक चम्मच घी और वन फोर चम्मच शहद मिलाकर आप ये खाने की प्रैक्टिस में रख सकते हैं।
नाक में डालने के लिए घी आप अपनी प्रैक्टिस में ज़रूर रखिए, ये पित्त को कम करने का काम करेगा। और पित्त वालों के लिए एक कमाल की दवा की आंवला, तो आप आंवले का तेल लगाने के लिए आप यूज़ कर सकते हैं। आंवले का जो तेल आता है उसको नशे के लिए आप यूज़ कर सकते हैं, या फिर यष्टि आमलकी नाम का एक तेल मिलता है, वो तेल आप नाक में डालने के लिए, बाल पे लगाने के लिए यूज़ कर सकते हैं, बहुत अच्छा रहेगा। नारियल का तेल कमाल की औषधि है, ठंडा है, चिकना है, पित्त को कम करता है। डेली उसका सिर पे अभ्यंग करने के लिए वो बेनिफिशियल रहेगा। पैर के तलवे पे मालिश करना वो आपकी बॉडी की हीट कम करने में मदद करेगा। इस तरह के फैक्टर्स आप यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपका बहुत ही ज़्यादा बाल सफ़ेद होने लग गया है किसी भी कारण से, पित्त बढ़ने से, तो आंवला वन फोर चम्मच और वन पिंच लोह भस्म अगर वो मिलाकर खाने के पहले खाली पेट लेते हैं तो वो सारी चीज़ें आपके लिए बेनिफिशियल रहेगी। ऐसी बहुत सारी औषधियाँ हैं जो कि आप आयुर्वेदिक डॉक्टर के पास जो आपके नज़दीक में होंगे उनको दिखा के ले सकते हैं। एक और लास्ट चीज़ जो ध्यान रखना चाहिए, यष्टि मधु नाम की एक औषधि मिलती है जिसको कि मुलेठी, ज्येष्ठ मध इस तरह से भी बोला जाता है, लेकरीस जिसको इंग्लिश में बोलते हैं। ये जो यष्टि मधु है इसका नेचर जो स्निग्ध शीत है, मतलब ये ठंडी है नेचर में और चिकनी है। इसकी प्रॉपर्टीज पढ़ेंगे तो ये पित्त को शांत करने का काम करती है और इसे केश्य बोला है। केश्य मतलब ये बालों पे बहुत अच्छा काम करती है। तो अपने डाइट में या लाइफस्टाइल में यष्टि मधु आप जरूर लेके आइए। खाना खाने के बाद वन फोर चम्मच यष्टि मधु पाउडर, अगर आप ज़्यादा मोटे हैं तो शहद के साथ ले सकते हैं, और अगर आप दुबले पतले हैं तो घी के साथ सुबह शाम यष्टि मधु पाउडर एक चौथाई चम्मच या दो से तीन ग्राम जिसको बोलते हैं वो आप ले सकते हैं। अच्छा खासा आपके पित्त को कम करेगा। ये प्रैक्टिस लंबे टाइम तक आपको करनी पड़ेगी। और जो भी आपके यहाँ पे पंचकर्म सेंटर होगा वहाँ पे विरेचन करने के बाद एक तिक्त क्षीर बस्ती नाम का ट्रीटमेंट होता है। वो तिक्त क्षीर बस्ती वहाँ पे जाकर पहले आप आठ, सोलह या तीस दिन के लिए करा लीजिए, फिर वहाँ पे सीख लीजिए और सीख के ये तिक्त क्षीर बस्ती की प्रैक्टिस लंबे समय तक, एक साल, दो साल या तीन साल, अभी मेरे कुछ पेशेंट्स हैं जिनको मैंने तीन साल तक बस्ती करने के लिए कहा है। इससे क्या होगा, तिक्त क्षीर बस्ती से, क्योंकि तिक्त औषधियाँ, तिक्त मतलब कड़वी औषधियाँ जो पित्त को कम करती हैं और उसके साथ दूध अगर आ जाएगा तो अच्छा खासा अस्थि और मज्जा धातु को नरिशमेंट करेगा। जितनी अस्थि और मज्जा धातु अच्छी होगी उतना आपका पित्त शांत रहेगा और आपके बालों की क्वालिटी बहुत अच्छी रहेगी। तो ये प्रैक्टिस आप तीन साल, पाँच साल या लाइफ टाइम के लिए डेली खाने के बाद साठ से अस्सी एम एल की मात्रा में कर सकते हैं, या पहले अपने आप पे जो पंचकर्म सेंटर होगा वहाँ पर सीख लीजिए। अब कोई बोलेंगे नहीं इसको घर पे करना है बताओ, तो हर चीज़ें घर पे नहीं होती है। बेटर होगा आप पहले वहाँ पर सीख लें, देख भी ले कि आपको तिक्तक्षीर बस्ती आपकी बॉडी को सुटेबल हो भी रही है कि नहीं। अदरवाइज़ हर चीज़ एक्सपेरिमेंट करने के चक्कर पे हेल्थ भी ख़राब हो सकती है। इन चीज़ों का ध्यान रखें। और खाने में कड़वे आइटम और मीठे आइटम, ये दो आइटम को अगर आप प्रधानता देते हैं तो आप देखेंगे कि पित्त आपका अच्छा खासा कम होगा और पित्त के कारण जो बहुत रैपिड बाल झड़ने की तकलीफ हो रही है वो कम होने में आपको फ़ायदा देखने मिलेगा।
आंवला जिस फॉर्म में, आंवले का अचार, आंवले को काट के जितने फॉर्म में आप यूज़ कर सकते हो आपके लिए उतना अच्छा। और नमक और खट्टे को टाटा बाय बाय बोल दीजिए, या जितनी कम मात्रा में यूज़ करेंगे उतना पित्त रिलेटेड हेयर जो डिसऑर्डर्स है उसे ठीक करने में आपको ज़्यादा अच्छा फ़ायदा मिलेगा। अक्टूबर का मौसम आने पे पंचकर्म सेंटर में जाके विरेचन और रक्तमोक्षण, पेट साफ करना और ब्लड निकालना, ये दो ट्रीटमेंट जरूर कराइए, क्योंकि ये दो खास चीज़ें बोली हैं पित्त रिलेटेड बालों की समस्याओं के लिए। तो ये था पित्त रिलेटेड बालों की समस्या में आयुर्वेदिक जो गाइडेंस दिए हैं उसकी जानकारी। ये वीडियो कैसे लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए, और किस टॉपिक पे आप वीडियोस देखना चाहते हैं वो भी कमेंट करके बता सकते हैं। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।